तो दोस्तों, आज हम जो रेसिपी बनाने वाले हैं वो घर में बनाने में बहुत दिक्कत होती है, इसीलिए हम इसे फटाफट से मार्केट से ले आते हैं। तो आज मैं जो तरीका आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो तरीका देखने के बाद आप यही कहेंगे कि इसे बनाना कितना आसान है और आपको कभी भी ये खाने का मन करे तो आप झटपट से इसे बना करके तैयार कर सकते हैं। वीडियो पूरा देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा कि हम क्या बनाने वाले हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लेंगे एक मिक्सिंग बाउल। अब इसमें हम डालेंगे डेढ़ कप के करीब बेसन। बेसन डालने के बाद इसमें हम डालेंगे एक चुटकी नमक। जब कभी भी हम कुछ मीठा बनाते हैं तो उस मीठे को इन्हेंस करने के लिए हम एक चुटकी नमक का इस्तेमाल करते हैं, जिसके कारण स्वाद जो है काफ़ी अच्छा होता है। अब बेसन और नमक को हमने झटपट से तो मिला लिया है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका हमें गाढ़ा घोल तैयार करेंगे। घोल हमें ना तो ज़्यादा गाढ़ा तैयार करनी है और ना ज़्यादा पतला। तो देख सकते हैं घोल हमने बना लिया है। अब इसे मैं आपको चम्मच पे ड्रॉ करके दिखाती हूँ। जब चम्मच पे इस तरीके से लाइन आने लगे तो समझे कि ये घोल जो है परफेक्ट बना है। तो आप इसका कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। और इस घोल को तैयार करने के लिए मैंने पूरा एक गिलास पानी लिया है, जो कि पानी सारा लग चुका है, थोड़ा सा ही बचा हुआ है। तो अब इस घोल को हम डालेंगे एक गिलास में। इस तरीके से रेसिपी बनाने में बहुत ही आसानी होती है। तो यहाँ मैंने आधा घोल ही डाला है गिलास में, आधा हमने साइड में रखा है। अब हम चलेंगे गैस की ओर। तो गैस पे हमने कढ़ाई पहले से ही रखा हुआ था। तो यहाँ मैं रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो इसके जगह पे घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने लिया है एक छोटा सा ग्रेटर। अब ग्रेटर की मदद से हम इस रेसिपी को बनाएंगे। तो ये घोल को थोड़ा-थोड़ा हम ग्रेटर के ऊपर डालते जाएंगे और इसे टैप टैप करते जाएंगे। तो जैसे ही आप टैप करेंगे तो देख सकते हैं इसमें छोटा-छोटा बूंदी निकलेगा। तो जी हाँ दोस्तों, मैं बना रही हूँ बेसन की बूंदी। फिर बूंदी से मैं बनाऊंगी लड्डू। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। तो देख सकते हैं दोस्तों, ये हमारा परफेक्ट बूंदी जो है बनके तैयार हो चुका है। तो बस इसे इतना ही हमें फ्राई करना है, इसका कलर हमें बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है। तो ये हमारा पहला बैच हो चुका है फ्राई। तो चलिए फटाफट से बूंदी को हम बाहर निकाल लेते हैं। सारे बूंदी को निकालने के बाद इसी तरीके से हम बाकी मिश्रण को भी फ्राई कर लेंगे। तो फिर उसी तरीके से ग्रेटर के ऊपर हम बेसन के घोल को थोड़ा-थोड़ा करते हुए डालते जाएंगे और बूंदी फ्राई करते जाएंगे।
तो यहाँ हमें छोटे होल वाले ग्रेटर का इस्तेमाल करना है दोस्तों। इससे क्या है कि बूंदी एकदम परफेक्ट निकलती है, ज़्यादा बड़े-बड़े बूंदी जो है नहीं निकलेंगे। और आपको एक चीज़ का ध्यान देना है जो कि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, बूंदी का जो घोल है ना ज़्यादा गाढ़ा होनी चाहिए और ना ज़्यादा पतला, एकदम परफेक्ट घोल तैयार करना है आपको, जैसा मैंने किया था, तभी जो है आपकी बूंदी एकदम परफेक्ट बनेगी। तो आप देख सकते हैं बहुत ही जल्दी ये हमारा दूसरा बैच भी फ्राई हो चुका है। तो चलिए इसे भी हम फटाफट से बाहर निकाल लेते हैं। जब आप ये वीडियो पूरा देखेंगे ना दोस्तों, तब आप कहेंगे कि बूंदी बनाना या फिर बूंदी से लड्डू बनाना इतना आसान है। बाहर मार्केट में हज़ार रुपये किलो मिलने वाली आप ये रेसिपी झटपट से घर में बना करके तैयार कर सकते हैं, वो भी बहुत ही कम खर्चों में। तो पूरा वीडियो आप ज़रूर से देखिएगा। तो मैंने दूसरा बैच फ्राई कर लिया है, ये हमारा तीसरा बैच है। तो चलिए इसे भी हम फटाफट से फ्राई कर लेते हैं। और गैस की फ्लेम को हम हाई करते हुए बूंदी को फ्राई करेंगे और इसे हमें एक से डेढ़ मिनट का ही टाइम लगेगा फ्राई करने में, ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगती है दोस्तों। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने सारे बूंदी फ्राई कर लिए हैं। ये काफ़ी ज़्यादा कुरकुरा है, एकदम परफेक्ट बूंदी बन के तैयार हुआ है। तो चलिए अब फटाफट से इसे हम ग्राइंड कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक ग्राइंडिंग जार। अब इसमें हम बूंदी को डालेंगे और डाल करके पीस लेंगे। तो इसे हम दो बार में ग्राइंड करेंगे क्योंकि जार जो है छोटा है। तो देख सकते हैं सारे बूंदी को हमने ग्राइंड कर लिए हैं। इसे हमें बिल्कुल दरदरा पीसना है जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं। तो अब हम चलेंगे फिर से गैस की ओर। तो गैस पे हमने रखा है एक कढ़ाई। अब इसमें हम डालेंगे चीनी। तो चीनी हम डालेंगे दोस्तों बेसन का आधा। तो डेढ़ कप हमने लिया था बेसन, तो उसका आधा हमने डाला है चीनी और चीनी का आधा हिस्सा हमें डालना है पानी। पानी डालने के बाद इसे हम मिला लेंगे। अब इसमें मैंने डाला है एक चुटकी ऑरेंज फूड कलर और साथ ही में दो छोटी इलायची को हमने कूट करके डाला है। तो बस चीनी पानी अच्छे से मेल्ट हो जाए, उसके बाद इसमें हम सारे ग्राइंड किए हुए बूंदी को डाल देंगे। हमें चाशनी नहीं बनानी है, बस चीनी और पानी को मेल्ट करना है। अब गैस की फ्लेम को मीडियम हाई रखते हुए हम चाशनी में जो है बूंदी को पकाएंगे। अब इसमें हम डालेंगे खरबूज के बीज, जिसे मगज भी कहा जाता है। बीज डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। अब इसे हम ढक करके छोड़ देंगे पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट हो चुका है। अब ढक्कन को हटा करके हम चेक कर लेते हैं। पाँच मिनट बाद आप देख सकते हैं ये जो मिश्रण है काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट मुलायम हो चुका है, यानी कि ये लड्डू बनने के लिए तैयार हैं। बस ये हल्का सॉफ्ट हो जाए, इसीलिए मैंने इसे ढक करके पाँच मिनट रखा था। तो अब चलिए फटाफट से हम सारे मिश्रण को निकाल लेते हैं एक थाली में।
और ये ठंडा भी हो चुके हैं। तो अब बिना समय को गंवाते हुए हम इसे फटाफट से लड्डू बनाते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, थोड़ा-थोड़ा मिश्रण को अपने हाथ पे लेते जाएंगे और गोल गोल लड्डू बनाते जाएंगे। ये इतना सॉफ्ट मुलायम लड्डू बनते हैं कि मुंह में जाते ही घुल जाएंगे। तो एक बार आप इस तरीके से बूंदी के लड्डू या फिर बेसन के लड्डू बोल लें तो आप बना करके ज़रूर से देखिएगा दोस्तों। ये मार्केट से मिलने वाली लड्डू से भी बहुत ही स्वादिष्ट होती हैं और बहुत ही सॉफ्ट होती है। तो बहुत ही कम खर्चे में आप इसे घर पे बनाकर तैयार कर सकते हैं। बेसन चीनी तो हमारे घर पे अवेलेबल होता ही है, तो आपको मार्केट से कुछ भी लाने का ज़रूरत नहीं है। घर के ही सामान से आप इसे बना करके तैयार कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं कितना झटपट से ये बन जा रही है। इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो यहाँ पे मैंने फटाफट से सारे लड्डू बना करके तैयार कर लिए हैं। डेढ़ कप बेसन से हमने चौदह से पंद्रह लड्डू बना करके तैयार किए हैं। तो चलिए मैं आपको एक तोड़ करके दिखाती हूँ। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कितना सॉफ्ट मुलायम बना हुआ है बेसन का लड्डू, बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाली। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि आपको आज का ये रेसिपी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। और आप कौन से शहर से देख रहे हैं हमें कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा दोस्तों। तो चलिए फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।